इस वीडियो में हम सेक्शन 153 1A जो कि पेमेंट ऑफ गुड्स उसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि पेमेंट ऑफ गुड्स जो हैं उन पर Withholding Tax की डिडक्शंस किस तरह से होती है। लास्ट टाइम हमने जो Withholding Tax के सेक्शंस जो कवर किए हमने, वो मैं आपको एक बार बताता चलूँ। सेक्शन 149 Salary कवर कर दिया, कवर हो चुका है। सेक्शन 150 Dividends कवर हो चुका है। <clears throat> सेक्शन 153 1B जो कि पेमेंट्स ऑफ services है वो कवर हो चुका है। आज सेक्शन 153 1A payment of goods discuss कर रहे हैं। इसके बाद 153 1C डिस्कस करेंगे जो कि पेमेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स है। अच्छा, विदहोल्डिंग एजेंट कौन होता है उसके ऊपर वीडियो अपलोड कर चुके हैं। इस वीडियो के एंड में लिंक ऐड कर देंगे, वो आप देख लीजिएगा। पहले विदहोल्डिंग एजेंट आपके लिए समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि कौन Withholding Tax विदहेल्ड करेगा, ठीक है, और विदहोल्डिंग एजेंट कौन होता है। तो उसके ऊपर पूरी एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं, वो देख लीजिएगा, लिंक ऐड कर देंगे। अब स्टार्ट करते हैं 153 1A जो कि पेमेंट ऑफ गुड्स है। अच्छा, पहले थोड़ा सा मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता चलूँ, उसके बाद ये सेक्शन को रीड करेंगे और इसके रेट्स देखेंगे कि किस तरह से डिडक्शन होगी। होता क्या नॉर्मली जब हम किसी से कोई सामान परचेज़ करते हैं, गुड्स परचेज़ करते हैं, तो हम फॉर एग्जांपल, आप एग्जांपल के तौर पे हमने किसी से एक लाख रुपए का कोई सामान परचेज़ किया, ठीक है। अब हमने एक लाख रुपए का अगर उससे सामान परचेज़ किया तो हमें उसको पेमेंट एक लाख रुपए करनी है, ठीक है। बट FBR ये कहता है कि अगर हम विदहोल्डिंग एजेंट हैं तो हम जब उस सप्लायर को पेमेंट करेंगे तो हम उसके ऊपर एक लाख के ऊपर टैक्स काट के नेट पेमेंट उसको करेंगे। फर्दर जो टैक्स विदहेल्ड करेंगे उसको FBR में जमा करा देंगे उसी सप्लायर के बिहाफ पर, ठीक है। कंफ्यूज ना हो आप होइएगा, एग्जाम्पल के साथ आपको लेके चलेंगे, ठीक है। आ, पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट थोड़ा सा मैंने कोशिश की क्लियर करने की। अब रेट्स के ऊपर चलते हैं, थोड़ा सा सेक्शन रीड करते हैं, उसके बाद एग्जाम्पल की तरफ चलेंगे, तो इंशाल्लाह आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है। अच्छा, जो नॉर्मल रेट है, स्पेशलाइज्ड रेट को अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे, वो इतना मुश्किल नहीं है। बेसिकली आपको समझना असल ज़रूरी है कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट समझ लें, स्पेशलाइज्ड रेट वो उसको देख लेंगे क्या है। अच्छा है ये, देखें दिस वन, For sale of any goods, for sale of any other goods, अगर कंपनी है, अगर आपने किसी कंपनी से माल परचेज़ किया है तो आप उसको चार परसेंट टैक्स विद होल्ड करेंगे, डिडक्ट करके पेमेंट करेंगे। अगर अदर देन कंपनी है, अदर देन कंपनी से मुराद ए ओ पी इंडिविजुअल है, तो फिर आप उसको four point five percent tax withheld करेंगे। अच्छा, आपने अब आपने क्या करना है, देखें आप करेंगे क्या पहले। अच्छा, एक चीज़ को याद रखना है, भले आप पेमेंट फुल करें, एडवांस करें या पार्शियली पेमेंट करें, आपको उसके हिसाब से Withholding Tax विदहेल्ड करना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल, <clears throat> हमने किसी सप्लायर से माल ख़रीदा, एक लाख रुपए का था, ठीक है, वो सप्लायर था कंपनी, हम फोर परसेंट टैक्स डिडक्ट कर लेंगे। देखिए कंपनी लिखा है फोर परसेंट ग्रॉस अमाउंट पे, फोर परसेंट टैक्स विदहेल्ड कर लेंगे, नाइन्टी सिक्स उसको पेमेंट कर देंगे। अगर अदर देन कंपनी जो कि इंडिविजुअल और ओपी है तो four point point five percent withheld करेंगे, यानी कि साढ़े चार हज़ार रुपये, और नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव पचानवे हज़ार पाँच सौ रुपये उसको पेमेंट कर देंगे। <clears throat> अच्छा, अब <clears throat> सबसे पहले आपने ये चेक करना है, <clears throat> सॉरी, आपने ये चेक करना है कि ये जो रेट्स हैं फोर और फोर पॉइंट फाइव, ये Active Taxpayer के हैं। आपने सबसे पहले ये चेक करना है कि क्या वो जो कंपनी है, वो supplier, A O P company, individual जो भी है, वो Active Taxpayer है। सबसे पहले आपने Active Taxpayer का स्टेटस चेक करना है। अगर Active Taxpayer है फिर आप ये फोर और फोर पॉइंट फाइव परसेंट डिडक्ट करेंगे। अगर Active Taxpayer नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे, देखें <clears throat> this one, person not appear in active tax payer list, the applicable tax rate is to be increase by hundred percent. अगर वो सप्लायर Active Taxpayer नहीं है <clears throat> तो फिर कंपनी के केस में डबल रेट हो जाएंगे, यानी कि फोर परसेंट है तो फिर एट परसेंट हो जाएगा, और अगर अदर देन कंपनी है तो फोर पॉइंट फाइव परसेंट है तो ये फोर पॉइंट फाइव प्लस मजीद ऐड करें तो कितना हुआ, नाइन परसेंट हो जाएगा टैक्स। इसको आपने मेक श्योर करना है। अच्छा, एक तो ये हो गया। दूसरा ये है कि गुड्स, इसको देखें आप ज़रा, इसके ऊपर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। अच्छा, वो ये है कि देखें, no deduction of tax where payment is less than rupees seventy five thousand in aggregate during a financial year. <clears throat> अगर पूरे साल में फाइनेंशियल ईयर जो आपका ईयर है उसमें अगर टोटल आपने सप्लायर से पिचहत्तर हज़ार से कम, सेवेंटी फाइव थाउजेंड से कम अमाउंट का माल ख़रीदा है, परचेज़ किया है, तो उसके ऊपर आप टैक्स विदहेल्ड नहीं करेंगे। <clears throat> सही। अच्छा, पिचहत्तर हज़ार या पिचहत्तर हज़ार से ऊपर है तो फिर आप टैक्स विदहेल्ड करेंगे। अच्छा, फॉर एग्जांपल, अब, अब ये आपको कैसे पता, कि पूरे साल में फॉर एग्जांपल आपने फर्स्ट टाइम माल परचेज़ किया, गुड्स या सामान ख़रीदा उस बंदे से तीस हज़ार रुपये का। <clears throat> अब आपने कहा कि तीस हज़ार रुपये के ऊपर Withholding Tax की तो छूट है, तो आपने पूरी की पूरी तीस हज़ार रुपये सप्लायर को पेमेंट कर दी, ठीक है। अच्छा, <clears throat> अब हुआ ये, सेकंड टाइम आपने मज़ीद परचेज़ किया आ, सामान, और वो सामान आपने परचेज़ किया पचास हज़ार रुपये का, ठीक है। अच्छा, अब आपने क्या करना है, अब पचास हज़ार, तीस हज़ार भी सेवेंटी फाइव से कम था, अब पचास हज़ार आप परचेज़ कर रहे हैं माल दोबारा, वो भी सेवेंटी फाइव थाउजेंड से कम है। अब आपने कहा कि तीस हज़ार भी कम है उस पर भी टैक्स नहीं काटना, पचास हज़ार भी कम है सेवेंटी फाइव से उस पर भी टैक्स नहीं काटना, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है। अब होगा क्या, पूरे साल में आपने देखना है कि आपने उस उससे जो बिज़नेस किया है उस सप्लायर से, वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड से कम है या सेवेंटी फाइव थाउजेंड उससे ज़्यादा है। तो अभी इस केस में एट्टी थाउजेंड हो गया, ठीक है, अस्सी हज़ार रुपये हो गया। तो अब अब आपने क्या करना है कि पिछले तीस हज़ार और प्लस ये फिफ्टी थाउजेंड, अस्सी हज़ार टोटल, आपने अस्सी हज़ार के हिसाब से कंपनी है तो फोर परसेंट, अदर देन कंपनी है तो four point five percent tax withheld कर इसको करके उसको नेट पेमेंट करना है। यानी कि पिछली पेमेंट का भी जो तीस हज़ार का टैक्स है वो अब आप विदहेल्ड करेंगे, ठीक है। इसको आपने मेक श्योर करना है। तो इसमें होता ही है नॉर्मली कि जब पूरे साल में आप जितनी परचेजेस करते हैं किसी इंडिविजुअल सप्लायर से, जो एक सप्लायर है भले वो कंपनी हो इंडिविजुअल हो भी कोई भी, तो आप एंड में चेक करते हैं कि फाइनल जो डिडक्शन हैं टैक्स की हैं, फाइनल पेमेंट साल से फाइनेंशियल ईयर से करने से पहले कि क्या आपने जो इसको पेमेंट की है इस बंदे को पूरे साल में, या इंडिविजुअल पर्सन जो भी सप्लायर को, वो अगर पचहत्तर हज़ार या उससे ज़्यादा है तो फिर आपको उसकी पेमेंट्स के ऊपर पूरा टैक्स फोर फोर पॉइंट फाइव हिसाब से डिडक्ट करना है, ठीक है। ये मेक श्योर कीजिएगा टैक्स डिडक्ट कम ना हो, ऐसा ना हो पिछली पेमेंट आप छोड़ दें अगली पेमेंट पर टैक्स विदहेल्ड कर लें, ठीक है। उसका इफेक्ट क्या होगा बाद में, वो एक फर्दर एक आगे वीडियो बनाएंगे, ये सेक्शंस कंप्लीट हो जाए तो फिर उसमें बताएंगे कि अगर आपने टैक्स विदहेल्ड नहीं किया किसी का और पेमेंट उसको कर दी तो उसका कितना बड़ा हिट पड़ेगा आपको, उसका कितना बड़ा इफेक्ट आएगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस पे, ठीक है। अच्छा, ये था गुड्स का सिनेरियो। अच्छा, अब थोड़ा सा इसको ये करें कि who will deduct this one, who will deduct, कौन डिडक्ट करेगा, तो एवरी प्रिस्क्राइब पर्सन जो कि withholding एजेंट है, प्रिस्क्राइब पर्सन वो वीडियो अपलोड कर चुके हैं, उसमें बताया हुआ है कि प्रिस्क्राइब पर्सन कौन है, वो मैं लिंक ऐड करूँगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, फ्रॉम होम किससे विदहेल्ड करेंगे? resident person से, ठीक है। व्हेन, कब पेमेंट करेंगे, कब विदहेल्ड करेंगे? At the time the amount is actually paid, जब पेमेंट करेंगे तो तब विदहेल्ड करेंगे, ठीक है। अच्छा, टाइम ऑफ डिपॉजिट, डिपॉजिट वही है विद इन आपको सेवन डेज़ में from the end of each week ending on every Sunday जमा कराना है, ठीक है। अच्छा, अब टैक्सेशन स्टेटस, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा सा आप समझिएगा। जिनको टैक्स रिजीम्स के बारे में पता है तो उनको ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ये चीज़ क्लियर होगी, और अगर रिजीम्स के बारे में नहीं पता आपको तो टैक्स रिजीम की वीडियो जो है, डिफरेंसेस कितने टाइप्स के रिजीम्स है Pakistan में, टैक्स रिजीम्स, स्ट्रक्चर वगैरह, वो सब उसके ऊपर एक वीडियो अपलोड किया है, तो मैं लिंक ऐड कर दूंगा, आप वो भी देख लीजिएगा। Withholding एजेंट वाली वीडियो और ये रिजीम्स वाली वीडियो, दोनों वीडियोस जो है इस रेले इस सेक्शन की या इस हवाले से इम्पोर्टेंट वीडियो है, अगर आपको नहीं पता तो वो लाजमी देखिएगा, ठीक है। मैं लिंक ऐड कर दूंगा और जब ये वीडियो एंड पे जाएगी तो वो आपके सामने दोनों वीडियोस आ रही होंगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब स्टेटस पढ़ते हैं क्या, टैक्सेशन स्टेटस दिस वन, ठीक है। अच्छा, minimum tax for all except in the following cases where it shall not be minimum tax on sale or supply of goods। हर एक के लिए मिनिमम टैक्स है सिवाय इनके। अब जो हम a company being manufacture of such goods, अगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो उसके लिए मिनिमम टैक्स नहीं है, ठीक है। अगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो उसके लिए मिनिमम टैक्स नहीं है, इसका मतलब फिर उसके लिए कौन सा टैक्स है? एडजस्टेबल टैक्स है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद second, public company listed on registered stock exchange, अगर कोई पब्लिक कंपनी लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज में तो उसके लिए भी ये मिनिमम टैक्स नहीं है। कौन सा टैक्स है उसके लिए? उसके लिए भी एडजस्टेबल टैक्स है, ठीक है। अच्छा, तो कंक्लूजन क्या हुआ कि कंपनी जो कि गुड्स मैन्युफैक्चर कर रही है और वही गुड्स जो कंपनी है वो गुड्स को मैन्युफैक्चर कर रही है उसके लिए, और पब्लिक लिस्टेड कंपनी जो स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड है उसके लिए ये मिनिमम टैक्स नहीं है, ठीक है। इनके अलावा जो भी है उनके लिए वो मिनिमम टैक्स है, ठीक है। अब मिनिमम टैक्स क्या होता है, एडजस्टेबल या नॉर्मल टैक्स क्या होता है, फाइनल टैक्स क्या होता है, वो रिजीम्स में आप देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया ओवरऑल कॉन्सेप्ट। अच्छा, उसमें फिर स्पेशलाइज रेट है कि 153 मैं आपको दिखाऊं, देखें दस मिनट यहाँ से शुरू हो रहा है। Payment in full in part, अच्छा for sale of rice, cotton seed and oil and edible oil, इस पर 1.5% है और वही इस पर डबल हो जाएगा अगर इनएक्टिव टैक्स पेयर है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया। बाकी कुछ गुड्स और कुछ अब जिस तरह supply made by distributor of fast moving FMCG की जो सप्लाईज हैं, अगर कंपनी है तो 2% और अगर अदर कंपनी तो 2.5%। अच्छा, स्पेशलाइज्ड केस देखिए, for sale of rice cotton seed, ये पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट्स हैं इसके ऊपर 1.5% है। और अगर कोई एफ एम सी जी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड, तो उसके ऊपर उसकी पेमेंट्स के ऊपर 2% या 2.5 ग्रॉस अमाउंट के ऊपर टैक्स विदहेल्ड करना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर ये सप्लाई मटेरियल स्टोर 1.5 है। फिर ये आप स्पेशलाइज केस देख लीजिएगा, नॉर्मल जो रेट है टैक्स का वो 4% और 4.5% है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़, अब ये ग्रॉस अमाउंट है, ठीक है, आपने ग्रॉस अमाउंट पे विदहेल्ड करना है। ग्रॉस अमाउंट क्या होता है? देखें, ग्रॉस अमाउंट पहले भी सेक्शन 153 1B जो services था उसमें डिस्कस कर चुके हैं। ग्रॉस अमाउंट जो फाइनल पेमेंट है, मिसाल के तौर पर अगर इनवाइस 1 लाख रुपए की है और उसके ऊपर टैक्स 17% गुड्स पर टैक्स है और 1,17,000 है, तो आपको 1,17,000 के ऊपर टैक्स विदहेल्ड करना है, उसका 4 या 4.5%, ना कि 1 लाख रुपए का, ठीक है। तो ये मेक श्योर कीजिएगा। और सेकंड ये कि अगर उसमें कोई ट्रांसपोर्टेशन अलग से दिया हुआ है, ट्रांसपोर्टेशन services है या कुछ, तो उसको मेक श्योर कीजिएगा, क्योंकि services के ऊपर डिफरेंट टैक्स टैक्स रेट अप्लाई होता है। तो आप डिस्क्रिप्शन में देखिएगा कि उस उन्होंने क्या वहाँ पे दिखाया हुआ है। ऐसा ना हो बस टोटल इनवॉइस में डिस्क्रिप्शन में उन्होंने लिखा है कि ट्रांसपोर्ट services बला बला, तो आपने टोटल इनवॉइस के ऊपर जो है वो टैक्स अप्लाई कर दिया। ट्रांसपोर्टेशन services के ऊपर services वाला टैक्स अप्लाई होगा, गुड्स के ऊपर ये टैक्स अप्लाई होगा 153 1 है, ठीक है। तो इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अच्छा, अब एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। एग्जाम्पल, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल को लेके चलते हैं आप की तरफ आपको, और थोड़ा सा आपको वहाँ पे कॉन्सेप्ट लेने की कोशिश करते हैं। अच्छा, अब ये प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है, ठीक है। अब एग्जाम्पल को लेके चलते हैं। देखें, एक इनवॉइस वैल्यू है, एक्सक्लूडिंग सेल टैक्स वैल्यू 1 लाख रुपए, 17% सेल टैक्स का रेट है, 17% जो है वो टैक्स बना, टोटल बना 1,17,000 रुपये, ठीक है। तो ये हो गया टोटल गुड्स की वैल्यू हुई 1,17,000 रुपये। अब 1,17,000 में आपने क्या किया, इंक्लूडिंग सेल टैक्स इनवॉइस हुई 1,17,000। अच्छा, Withholding Tax का जो रेट है इंडिविजुअल और एओपी के लिए, एक सेकेंड, ये 4.5 है लेकिन ये डेसिमल में दिखा रहा है, एक सेकेंड, 4.5, ठीक है, और इसका 4%। अच्छा, इंडिविजुअल और एओपी के लिए 4.5 और कंपनी के लिए 4%। आपने क्या करना है, सिंपल 1,17,000 दस वन, इसका आपने अगर इंडिविजुअल की केस में पेमेंट कर रहे हैं तो आपने 4.5% टैक्स विदहेल्ड करना है, जो कि 5265 बन रहा है, और इंडिविजुअल को नेट पेमेंट दे देनी है आपने। ये मैं थोड़ा सा, क्योंकि ये services की एग्जांपल थी तो मैं इसको हटा दूँ, नेट पेमेंट, ठीक है। अच्छा, तो आपने क्या करना है, एक लाख सत्रह हज़ार, एक लाख सत्रह हज़ार दिस वन, इसमें आपने four point five percent tax deduct करना है इंडिविजुअल ओपी के केस में, जो कि फाइव टू सिक्स फाइव बनना है। नेट पेमेंट एक लाख ग्यारह हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये आपने सप्लायर को दे देनी है। बाकी जो फाइव टू सिक्स फाइव है ये आपने FBR में जमा कराना है उस सप्लायर के बिहाफ पर। पेमेंट आपको टोटल एक लाख सत्रह हज़ार ही करनी है, सिर्फ पेमेंट को ब्रेक कर दिया टू डिफरेंट पोर्शन में, एक FBR का पोर्शन रख दिया और एक सप्लायर का पोर्शन रख दिया, ठीक है। और इस तरह अगर कंपनी है तो कंपनी के केस में four percent four percent tax बनता है फोर सिक्स एट ज़ीरो। कंपनी को आप नेट पेमेंट करेंगे एक लाख बारह हज़ार तीन सौ बीस रुपये और कंपनी का चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये टैक्स आप FBR में जमा करा देंगे विद इन सेवन डेज, ठीक है। इसको आपने मेक श्योर करना है। टोटल पेमेंट आउटफ्लो आपका एक लाख सत्रह हज़ार का ही होगा, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ को आपने थोड़ा सा ध्यान में रखना है, आपको आंखें बंद करके बस ये नहीं देखना कि जितनी भी आपको टोटल इनवॉइस की पेमेंट करनी है ग्रॉस अमाउंट, तो आपने उसके ऊपर टैक्स काटा और डिडक्ट किया और पेमेंट कर दी। अगर गुड्स के साथ कोई services भी हैं, किसी किस्म की services उन्होंने साथ ही इनवॉइस बना दी, या कोई ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस या ट्रांसपोर्टेशन services वहाँ पे दिखा दी, अलग से मेंशन की हुई उन्होंने, ठीक है, तो उसको आपने देखना है, ठीक है, क्योंकि services के ऊपर डिफरेंट टैक्स रेट अप्लाई होगा, ठीक है, और गुड्स के ऊपर डिफरेंट होगा, ठीक है। तो इस इस चीज़ को आपने मेक श्योर करना है। हाँ, अगर डिलीवर्ड प्राइस है, मिसाल के तौर पर सौ रुपये एक लाख रुपए की एक सामान है, उन्होंने बोला भाई एक लाख रुपए का सामान है और एक लाख दस हज़ार रुपये का डिलीवर्ड है, एक लाख का जो है आप हम आप यहाँ से उठा लें और एक लाख दस हज़ार का डिलीवर्ड है। अब वो अगर आपको इनवॉइस में ट्रांसपोर्टेशन अलग से नहीं दिखा रहे तो वो एक अलग बात है, फिर तो आप वही रेट अप्लाई करेंगे गुड्स का। लेकिन अगर ट्रांसपोर्टेशन आपको दिखा रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन services अलग से दिखा रहे हैं या गुड्स के अलावा कोई और ऐसी services दिखा रहे हैं, तो आपको इस चीज़ का ध्यान ध्यान रखना है। इनवॉइस को अच्छी तरह से आप देखें, डिस्क्रिप्शन किस चीज़ की जो है वो पेमेंट है, और फिर उसको उस हिसाब से ट्रीट करें। services है तो services टैक्स अप्लाई करें one fifty three one B, goods है तो वन फिफ्टी थ्री वन ए, ये वाला टैक्स रेट अप्लाई करें, ठीक है। अच्छा, अब एक ऐसी इनवॉइस है जो कि जिसके ऊपर जो टैक्स नहीं है, जिसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है, बस सिंपल उसने आपको बिल दे दिया एक लाख रुपए का, ठीक है, कोई टैक्स टैक्स उसके ऊपर वो चार्ज नहीं कर रहा, तो फिर आपको एक लाख रुपए के ऊपर ही फोर या फोर पॉइंट फाइव परसेंट डिडक्ट करना है, ठीक है। तो ये उम्मीद करता हूँ कि one fifty three one A payment of goods का जो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा, ठीक है। और अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, आपने टैक्स लाजमी विदहेल्ड करना है, डिडक्ट करना है अगर आप withholding एजेंट है। अगर आप नहीं करेंगे तो इसका बहुत बड़ा नुकसान है, ठीक है। वो ये सेक्शन कंप्लीट हो जाए तो फिर इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि अगर डिडक्ट ना किया तो क्या नुकसान है, और बहुत बड़ा नुकसान है, उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा आपके प्रॉफिट लॉस पर, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, क्लियर हो चुका होगा। फर्दर अगर कोई आपकी क्यूरी हो, कोई प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, व्हाट्सएप पर टेक्स्ट कीजिएगा। तो अपना ख्याल रखिएगा, फर्दर नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।